नमस्कार दोस्तों, पिछले 24 घंटे में ओलंपिक्स के अंदर जो भी कुछ हुआ है ये किसी सपने से कम नहीं है। इसको शायद शब्दों में बयान भी नहीं किया जा सकता। और आज जैसे ही हमारी भारतीय महिला टीम ने ऑस्ट्रेलिया को हराया और सेमीफाइनल में एंटर कर गई है, इसको लेकर मेरा पहला प्रतिक्रिया यही था कि please pinch me, am I still sleeping, is this dream. मेरे लिए तो ये सपने जैसा था। आज जब मैं सुबह उठा ये पर्टिकुलर मैच देखने के लिए तो मैंने यही सोचा था कि ऑस्ट्रेलिया बहुत आसानी से हरा देगी भारतीय महिला टीम को, लेकिन जिस प्रकार का परफॉर्मेंस रहा है काबिले तारीफ है। वही मैं कह रहा हूं, इसको मैं शायद शब्दों में बयान नहीं कर पाऊंगा। और इसी को लेकर पिछले एक दो दिन से चर्चा चल रही थी कि क्या भारतीय महिला टीम इतिहास बना सकती है, क्योंकि कल शाम को ही आपको याद होगा भारतीय पुरुष टीम ने यहां पर 50 साल के बाद सेमीफाइनल में एंटर की है। 1972 में यहां पर वो गए थे, सेमीफाइनल खेले थे। वो एक अलग बात है, 1980 में हमने गोल्ड जीता था, लेकिन वो पूरा अलग मुद्दा है, मैं आपको बताऊंगा वीडियो में। लेकिन फाइनली आप ये स्कोर देखिए, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 1-0 का हमारा आंकड़ा रहा है, जहां पर हम सेमीफाइनल खेलेंगे और पहली बार ये होने जा रहा है। तो चलिए इसके बारे में देखते हैं। जैसा कि मैं आपको बताया कि ऑस्ट्रेलिया वो वर्ल्ड नंबर 2 की टीम है और भारत इस समय वर्ल्ड नंबर 9 की टीम है। ये इतिहास है दोस्तों, आज तक कभी भारतीय महिला टीम ने सेमीफाइनल नहीं खेला है। जो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस था भारतीय महिला टीम का, आप देख सकते हो 1980 में जो मॉस्को ओलंपिक्स हुआ था वहां पर हम फोर्थ प्लेस पर रहे थे और अब जाकर हम पहली बार सेमीफाइनल खेलेंगे। और खासकर ये सब चीजें तब हो जाती हैं जब, जब आप जो है एकदम ऑड में रहते हो, मतलब ऐसा लगता ही नहीं कि आप जीत पाओगे, लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह का जो परफॉर्मेंस है, और ये क्लियरली लग रहा था, कोई ऐसा सोचा नहीं था कि नंबर 2 जो ऑस्ट्रेलिया टीम है वो यहां पर भारतीय महिला टीम से हार सकती है। लेकिन यहां पर भारतीय महिला ने अपने डिटर्मिनेशन को काबू में रखते हुए जो पॉइंट था उसको पूरी तरह से प्रूव किया है और जिस प्रकार का स्ट्रांग और ब्रेव परफॉर्मेंस रहा है, इसमें स्पेशली मैं बात करना चाहूंगा जो ड्रैग फ्लिकर हैं गुरजीत कौर, उन्होंने आज के मैच में यहां पर ट्वेंटी सेकेंड मिनट में जो गोल किया था पेनल्टी कॉर्नर के माध्यम से। अब मैं आपको बता दूं, हॉकी के अंदर जो ड्रैग फ्लिकर, फ्लिकर होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। जैसे कि आप ऊपर देख सकते हो, इस तरह का पेनल्टी जो कॉर्नर दिया जाता है उसमें इस तरह की सिचुएशन होती है, यहां पर प्लेयर को शूट करना होता है और जब यहां से जो प्लेयर है जो शूट करता है इसको ड्रैग फ्लिकर कहते हैं। और हमारी जो गुरजीत कौर हैं, आप नीचे देख पाओगे, ये ड्रैग फ्लिकर है, मतलब कि बॉल जब उनके पास आती है तो उसको ड्रैग करके फ्लिक करना होता है गोल की तरफ, इसीलिए इसको ड्रैग फ्लिकर कहते हैं। और वर्ल्ड क्लास ड्रैग फ्लिकर हैं, उन्होंने ट्वेंटी सेकेंड मिनट में एक जो पेनल्टी कॉर्नर मिला था भारत को उसमें यहां पर गोल कर दिया। और मैं आपको बताऊं, ऑस्ट्रेलिया को करीब आई थिंक शायद 6 या 7 पेनल्टी कॉर्नर्स मिले थे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया एक भी उसको गोल में कन्वर्ट नहीं कर पाई थी। और इसी की वजह से यहां पर भारतीय महिलाओं के द्वारा बहुत ही एक आप कह सकते हो कि ब्रेव परफॉर्मेंस है। और यहां पर इसकी सिग्निफिकेंस की मैं बात करूं तो याद होगा आपको जो ये पूरा टीम, क्योंकि एक ग्रुप में अगर आप देखोगे टोटल 2 ग्रुप हैं हॉकी के पूरे मैच के अंदर, और यहां पर एक ग्रुप के अंदर 6 टीम है, मतलब कि एक टीम को यहां पर 5 टीम से मैच खेलना था। तो शुरुआत हमारी बहुत ही बेकार हुई थी। आप देख सकते हो यहाँ पर नेदरलैंड, जर्मनी और जो डिफेंडिंग चैंपियन है ग्रेट ब्रिटेन, सभी के साथ शुरुआत के तीनों मैच हम यहाँ पर हार गए थे। लग नहीं रहा था कि हम कहीं से भी क्वार्टर फाइनल में भी एंटर कर पाएंगे, लेकिन जिस तरह का कमबैक, उसके बाद आप देखिए आयरलैंड के खिलाफ हम वन जीरो से जीते, उसके बाद साउथ अफ्रीका टीम यहाँ पर फोर थ्री से हम साउथ अफ्रीका के खिलाफ जीत गए। और उसके बाद जरूरत था कि ग्रेट ब्रिटेन जो है आयरलैंड को हरा दे ताकि हम क्वार्टर फाइनल में एंटर करें। हम क्वार्टर फाइनल में तो गई है, उसके साथ साथ अब यहां पर ऑस्ट्रेलिया को हराकर हमने सेमीफाइनल में अपनी जगह बना ली है। लेकिन इसी के साथ साथ आज के वीडियो में मैं जो मेंस हॉकी टीम के द्वारा कारनामा किया गया है, 50 साल के बाद हम सेमीफाइनल खेलने वाले हैं, उसके बारे में मैं आपसे थोड़ा सा इतिहास के बारे में चर्चा करूंगा, क्योंकि ग्रेट ब्रिटेन को हमने हराया है और ये खास हो जाता है क्योंकि इसकी इतिहास मैं आपको आगे बताने वाला हूं। लेकिन सबसे पहले आप देखिए यहां पर जो मनप्रीत सिंह के द्वारा पूरा टीम लीड किया जा रहा था और यहां पर हमने ग्रेट ब्रिटेन को 3-1 से हरा दिया क्वार्टर फाइनल में। अब जो अगला मैच होने वाला है कल होगा ये आपका, जहां पर बेल्जियम के साथ हम सेमीफाइनल खेलेंगे। और मैं आपको बता दूं बेल्जियम जो है वो 2018 की वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी है। अब देखिए यहां पर अक्सर आपने देखा होगा थोड़ी सी कंफ्यूजन सी होगी एक प्रकार से। कुछ लोग कह रहे हैं कि यहां पर 41 इयर्स के बाद हम खेल रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं 49 इयर्स मतलब 50 साल के बाद करीब खेल रहे हैं। बेसिकली क्या हुआ था ना कि पिछला जो हमने सेमीफाइनल खेला था वो 1972 का जो म्यूनिख गेम्स हुआ था वहां पर हमने खेला था, और वहां पर क्या हुआ सेमीफाइनल में हम पाकिस्तान से हार गए थे। और उसके बाद क्या होता है कि 1980 का मॉस्को ओलंपिक्स आता है, लेकिन मॉस्को ओलंपिक्स में हमने गोल्ड तो जीता था, लेकिन उसका एक बहुत बड़ा कारण बताया जाता है क्योंकि बहुत सारी जो मेजर टीम्स हैं उन्होंने बॉयकॉट कर दिया था, तो हमने सेमीफाइनल ना खेलकर डायरेक्टली फाइनल खेला और वहां पर हम गोल्ड जीत गए थे। तो इसी की वजह से इसको 49 इयर्स या 50 इयर्स आप कह सकते हो बताया जा रहा है कि जब हम सेमीफाइनल खेलने वाले हैं। लेकिन ग्रेट ब्रिटेन को जो हमने हराया है क्वार्टर फाइनल के अंदर वो इतना स्पेशल क्यों है, क्योंकि अब मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री बताता हूं। करीब मिड 1800, 1850 के आसपास आप कह सकते हो कि ब्रिटेन में हॉकी की शुरुआत होती है और जो सबसे पहला क्लब माना जाता है प्रोफेशनल क्लब वो 1861 में फाउंड हुआ था। ब्लैक हीथ फुटबॉल और हॉकी क्लब आपका फाउंड किया गया था उस समय 1861 में। और कई सारे जो एक्सपर्ट्स हैं, कई सारे मैगजीन्स वगैरह में ये क्लियरली जाहिर होता है कि 1860s में अगर आप देखोगे तो हॉकी फुटबॉल से भी ज्यादा पॉपुलर हुआ करता था। And there is no surprise, इसी की वजह से अगर आप देखिए तो सबसे पहला जो ओलंपिक के अंदर गोल्ड जीता था हॉकी में 1908 के अंदर, वो था इंग्लैंड की टीम। इंग्लैंड ने 1908 में जीता, उसके बाद 1920 में भी इंग्लैंड पोडियम पर रही थी। लेकिन उसके बाद से जब भारत एंटर की, भारत एंटर की थी, अ, ओलंपिक्स के अंदर हॉकी की टीम में फ्रॉम 1928, और 1928 में ही आते ही हमने गोल्ड जीता और उसके, उसके बाद तो हमने पीछे देखा ही नहीं। और खास इसमें एक और चीज हो जाती है कि जो ब्रिटेन ने हम पर राज किया था कई वर्षों तक, वो आजादी के बाद, जस्ट आजादी के बाद 1948 में ओलंपिक्स होता है और वहां पर हम फाइनल में ग्रेट ब्रिटेन को हरा देते हैं 0-4 से, आप देख सकते हो यहां पर। और उसके बाद भी भारत यहां पर जीतता रहा है, ये आप सारे देख पाओगे। 1928 से शुरुआत होती है भारत की जीत की, जहां पर हमने गोल्ड जीता। उसके बाद अगेन लॉस एंजलिस में, बर्लिन, लंदन, हेलसिंकी, यहां पर भी हमने जीता। फिर 1948 का आप देख पाओगे यहां पर।
गोल्ड जीता था और मेलबर्न हो गया 1956 में। अगेन ये सारे देखेंगे। और लास्ट हुआ था 1980 में जहां पर हमने गोल्ड जीता था। लेकिन उसके बाद बेसिकली क्या होता है, आप कह सकते हो कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं हो पाया और एक तरह का जो हम कहते हैं ना नेशनल गेम हॉकी, वो पीछे छूट गया है, मतलब कि कहीं ना कहीं उसमें उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा था। तो आज हम कह सकते हैं कि एक प्रकार से कमबैक है हॉकी के लिए, एंड I am sure कि इसके बाद से काफ़ी लोग देखने वाले हैं। लेकिन जो भी कुछ हुआ है, यहाँ पर मेरे मुंह से एक ही मुहावरा निकलता है कि जब दिन आपका हो तो कोई इतिहास मायने नहीं रखता, कोई आंकड़ा मायने नहीं रखता, पहले क्या हुआ था, आप किससे हारे थे, क्या जीत हुई थी, जे वो दिन अगर आपका है, और यही हुआ है। कल मेंस हॉकी टीम का दिन था और आज महिलाओं की टीम का हॉकी का दिन था और बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन, मैं शायद इसको शब्दों में अगेन बयान नहीं कर पाऊंगा। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों, और जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्या आप बता सकते हो कि ओलंपिक्स के अंदर प्योर गोल्ड का जो मेडल है क्या वो कभी दिया गया है? अगर दिया गया है तो लास्ट टाइम कब दिया गया था, क्योंकि अब तो प्योर गोल्ड नहीं दिया जाता है, तो लास्ट टाइम कब दिया गया था क्या आप बता सकते हो, या फिर डी ऑप्शन की कभी दिया ही नहीं गया था। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और अगर आप यूपीएस, अगर आप StudyIQ को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के जस्ट नीचे ज्वाइन का बटन है, बहुत ही मिनिमम दाम पर आप StudyIQ को सपोर्ट कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.